जैसे हमने देखा कि alt tag होता है जो google पढ़ता है उसको image को understand करने के लिए लेकिन google उसके लावा भी कुछ चीज़ें पढ़ता है हमने वो भी understand करनी है कि वो और क्या चीज़ें हैं जो google पढ़ के हमारी बेतर SEO कर सकता है यहीं कि अगर कोई हमारी product सर्च कर रहा है और हमारा image दो उसमें rank कर जाए तो वो क्या क्या google चीज़ें देखेगा all tag एक चीज़ थी लेकिन all tag के लावा भी tags मौझूद हैं जो मैं चाहूँगा कि मैं आपको इस topic में बताओं इस topic में हाई पाप mainly तीन और चीज़ें हैं जो google मेयर करता है text के हवाले से जिसको आप अगर बेतर कर लें तो chances हैं कि हमारी SEO बेतर हो जाएगी आपको यह बताता चलूँ कि यह जो extra चीज़ें हैं यह basically इसका directly impact नहीं होता यह minor impact है लेकिन अगर आप यह चोटा चोटा करके अगर आप सारे images पर करते जाएंगे और आपकी images पर अगर thousands of pages हैं जिसमे thousands of images भी हैं तो यह बहुत बड़ा impact डाल सकता है तो आपने ध्यान में रखना है कि अगर आप यह image SEO के बारे में serious हैं अगर आपकी product है तो आप definitely यह जरूर करें so सबसे पहली जो चीज है वो है title of the image so image का title basic के लिए आप दे सकते हैं जो कि नजर नहीं आता है जब आप image का title देंगे तो आप अपना mouse image के ओपर लेके जाएंगे और थोड़ी देंगे रुकेंगे तो एक tool tip छोटी सी pop-up होती है आपके cursor के बिल्कुल पास से जहाँ आपक कुछ extra information लिखी होती है कि तब ही होगी जब उसमें title लगा वा होगा so अगर image का आप all tag लिख रहे हैं तो आप उसका title भी जरूर लिखें तो title लिखने के लिए basically क्या होता है कि हम दुबारा से example लेंगे उसी ford mustang car की जो हमने अभी पहले देखी थी इस में हमने decide किया था कि इसका जो image का HTML tag बनेगा वो कुछ इस तरह से बनेगा जिसमें उसका image का URL है, image का all tags हैं और उसके लावा उसके weight और height भी explained हैं लेकिन अगर मैं इसको break कर दूँ अब यह जो आपको नज़र आ रहा है HTML में tag दिसी तरह से लिखे जाते हैं लेकिन आप इनको break भी कर सकते हैं अ मैंने हर quote को, हर tag को एक different line में कर दिया ताकि हम समझने में असानी करें और मैंने यह आप देख सकते हैं कि alt tag हमने पहले ही पढ़ लिया है कि यह basically क्या होता है, इस alt tag को already हमने देख लिया है, अब हमने add करना है title tag, so title tag कैसे add होगा, जिस तरह से alt tag add होता है, उसी तरह से title tag भी add होता है, तो यहाँ पर मैंने descriptive title लिख दिया है, इस image के बारे में, यह random, मैंने image लेकर random मैंने example लिखी है, यहाँ पर आपने keywords ही use करने हैं, तो याद रखें जब भी हम क्या चीज़ optimize करने की बात करें, आपने keywords यूज़ करने हैं, उस page के around जो आपने group assign किया है, उसी group में स आप overlap नहीं करेंगे, आप वो mix नहीं करेंगे, तो यह याद रखने हैं, आपने हमेशा जब भी मैं बात करूँ तो आपने इस चीज़ें जेन में रखने हैं, यह अब मैंने title लिखा, वो text HTML में कुछ इसी तरह से नज़र आएगा, जहाँ पर यह आपको पूरा title की option available है, बहुत लंबा नहीं होना चाहिए, to the point लिखें, specific लिखें, और कोशिश करें, ज़्यादा कीवर्ड यूज़ करें, लेकिन structure भी यूज़ करें, इसी तरह से आप image का अगर आप मैं अकसर देखा होगा, कि खसूसन खबरों में, या अखबार अगर आप पढ़ते हैं, वह image चोटा सा caption लिखा होगा होता है, वह लंबा भी हो सकता है, लेकिन बहुत छोटे लफाज में लिखा होगा होता है, जिसमें image को describe रहे होते हैं, वह image के बारे हम बता रहे होते हैं, कि ये कौन खड़ा है, या इसमें क्या हो रहा है, या वह क्या story है, वह image basically help करता है, अब सबसे उपर figure का code open करेंगे, उसके अंदर image का tag वैसी चलेगा जो हमने पहले लिखा था, फिर नीचे figure caption का tag open होगा, close होगा और उसके बीच में हम अपना tag, जो title, जो caption लिखना है हमने उसके बीच में लिख देंगे, यह HTML की coding है और यह ऐसे ही है, हमने सिर्फ इसको understand करना ह और again हमने इतना understand करना है कि हम इसको समझ के कर सकें, या अगर हम किसी developer की solo available है, तो हम developer से करवा भी सकते हैं, तो आप इस code को इस तरह से लिख कर, उसमें अपने caption लिखें, caption में भी कोशिश करें कि describe करें, जाद से जादा के image के अंदर क्या हो रहा है, और उसके keywords भी use करेंग सवाल ये है, कि अब हम क्या इस code को as it is use कर सकते हैं, जी, तो बिलकुल ये जो code है, वो almost ready है, आपकी SEO के लिए जिसमें ना सिर्फ title, बलके उसमें all tag और उसमें caption भी लगावा है, ये तीन चीज़ें तो हमने discuss कर ली, इसके लावा Google क्या देखता है, text के हवाले से, तो वो ए around, so वो जो image है, वो कहां पर नजब आ रहा है, तो अगर आपका बहुत लंबा page है, और उसमें आपने एक, मतलब इसी की example लेते हैं, अगर आपने फोर्ड मुस्टैंग की एक तस्वीर उपर लगाई ही है, लेकिन आप फोर्ड मुस्टैंग की बाद नीचे जाके कर रहे है जो के तक्रीबें दो-चार पेराग्राफ के बाद आ रही है, तो आपके ख्याल में क्या वो एक relevant image होगा, बिल्कुल नहीं, क्योंकि वो बात कहीं हो रही थी और दिखा कहीं नहीं आप, वो बड़ा mismatch से हो जाता है, तो जूजर को भी नहीं पसंद आएगा, गूगल भी जहां पर आप image लगाएं, उसके around text भी देख लेंगे, वो उस image के relevant है के नहीं, क्योंकि वो text Google measure करता है, कि इसके around text क्या लगावा है, और उसके image कौन सा लगावा है, तो अगर वो relevant होगा, वो relate करेंगे एक दूसरे से, तो Google आपको ज्यादा अच्छी ranking देगा, तो ये तीन ये तीन चीज़ें हमने डिसकस की, जिसमें title, caption और text around image, ये तीन चीज़ें आपको और देखनी है, all tag के बाद, जो के Google measure कर सकता है, और जितना ज़्यादा आप इसको optimize करेंगे, उतना ज़्यादा SEO बेतर होगा, अच्छा, अभी मुझे पता है कि आप लोग वो codes देखके च आइसे लिखेंगे, तो मैंने आपको चूंके बार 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 ये बताया है कि आप wordpress में अपना website अगर बनाएं तो आपको wordpress काफी चीज़ें असान कर देता है, तो ये जैसे कि wordpress में window देख सकते हैं, अगर आप wordpress में image लगाएंगे तो ये boxes आपको मिलेंगे जिसमें आप image जैसे जब publish होगा, वो ऐसी optimized होगा, तो wordpress में आप इसको बड़ी असानी से कर सकते हैं, लेकिन हमने, चुके HTML भी पढ़ लिया है, तो मेरा नहीं ख्याल कि अगर आपको HTML कोड देखना पड़ जाए, तो आपको नहीं समझ जाएगी, क्योंकि ये बहुत easy है, और आप ये स झाल झाल